मैं साक्षी आप देख रहे हैं NBT TechEd और आज हम लेकर आगे Infinix GT 10 Pro की unboxing और इसमें आपको दिखाएंगे इस phone का first look so nothing जैसा rear है इस phone का इसलिए बहुत जादा चर्चा में भी एक transparent back है gaming design है, gaming phone है और भी बहुत सारी खास बाते हैं इस phone के बारे में जानेंगे सब कुछ इसी वीडियो में तो बने रहे हैं और देखें इसका first look तो आगे हैं हमारे पास Infinix GT का cool सा box so box को first look में देखें तो बड़ा सा box है Infinix के जो बाखी phones है और उसके जो boxes है उससे काफी अलग है तो green color का box यहां पर नहीं मिल रहा है black color का box है और काफी gaming सा look भी दिया है box को फड़ा फड़ इसको खोल के देख लेते हैं आगे पीछे same चीज है इसको खोलते है GT 10 pro 8GB RAM और 256GB variant वाला यह smartphone आगे है हमारे पास चलिए open कर लेते हैं तो यह तो phone का box है जो कि काफी हलका लग रहा है यह भी phone का box है लेकिन यह काफी heavy लग रहा है तो यह है भारी वाला box दोनों में से जिसमें कि हमें लग रहा है कि phone मिलने वाला है तो front में देख तो काफी अच्छा और cool सा design इस box का इंपिनिक्स GT 10 pro लिखा हुआ है पीछे देख लें तो phone 8 plus 256 GB वाला है जो हमारे पास है इसमें media deck dimensity 8050 processor दिया गया है जो की snapdragon 888 से compare करता है या fight करता है साथ में fhd plus 120 hertz refresh rate और amoled screen भी इसमें मिलती है camera 108 megapixel का मिलता है storage ufs 3.1 इसमें दी गई है 5000 mh की तगड़ी बैटरी भी मिलती है 45 watt fast charging support मिलता है एक चीज जो इसके बारे में काफी बात की गई है वो यह है कि infinix के इस phone में blot wears नहीं आएंगे जो हर phone में infinix के हमें problem जरूर रहती है तो clean and pure OS experience इस phone के साथ मिलने वाला है साथ में पीछे mini LED indicators भी दियोंगे जो इस box को खोल के जब phone देखेंगे तब पता चलेगा तो यह है इसकी main specifications जो की काफी promising लग रही है तो जल्दी से box खोल लेते हैं और देखते हैं कैसा है infinix GT 10 pro का first look तो open करने में सबसे पहले यह box हमारे हाथ में आने वाला outplay the rest infinix GT जिसमें की काफी सारी चीज़े कुछ कुछ हैं तो एक तो normal सा plastic का cover मिलता है इसके लवा साथ में screen guard भी इसमें मिलता है कवर और screen guard के लावे इसमें manual guides आती है और साथ में card और यहां पर आयवा है interface outplay the rest का I think it's a sticker yes it is a sticker so यह sticker है साथ में इसम ejection pin अब देख लेते हैं phone इसमें आता है नीचे phone के लावा 45 watt का infinix का adapter इसमें दिया गया है और साथ में orange color की आपको card मिलेगी जिसका ऐसा design है अब यह तो मार बस phone आ गया है पर इस phone की first look reveal करने से पहले देख लेते हैं कि इस box में आखिर क्या है जो कि बहुत light weight है इसकी भी unboxing कर लेते हैं तो सेम जैसा phone का box था वैसा ही box है इस box में मिल रहा है एक यह cover साथ में इसके अंदर यह box निकला है और साथ में phone भी आया है तो इस box में था यही इसको रखते हैं side में और देख लेते हैं phone की first look कैसी है तो यह है Infinix GT 10 Pro का first look सबसे पहले हाथ में लेती आपको उतादू बहुत जादा light weight है स्मार्ट फोन 5000 mAh की इसमें battery दी गई है उसके बाद भी बहुत light weight phone है आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने हाथ में कुछ पकड़ भी रखा है इतना light weight है अभी जब हम इस phone की unboxing कर रहे हैं तब इसका launch नहीं हुआ है तो हमें इसकी पूरी specifications तो नहीं बता है लेकिन जो फोन जो box पे थी वो तो हमने आपको पीछे पूरी बताई दी है तो almost वो specification cover हो गई है 3rd August को ये phone launch होगा 108 megapixel AI camera के साथ आता है यहां पीछे जैसे आपको दिख रहा है दो बड़े-बड़े circle में round दिये गए है यहां पे पीछे phone को पूरा अगर आप कहें एक तरीके से तो nothing phone का look भी ऐसा ही आता है पीछे से काफी transparent और gaming look पूरा इसको मिला है यहां पे Infinix GT की branding मिल जाएगी right and side पे देखें तो power on off और volume on and off button दिया गया है साथ में यहां पे speakers मिलते हैं फोन पे screen guard एक लगावा आता है और एक box में आता है left में आपे same ejection tray है नीचे की side देखें तो वही परानी 3.5 mm jack का dock यहां पे मिलेगा charging dock है और साथ में दिये गए phone on होगा call आएंगे तो यहां पे light जलेगी और एक दूसरे जो इसका variant है उसमें बाहर धूप में जाने पे जो phone है phone का rear panel है वह अपना color change करता है तो यह दो तरह की के variants इसमें आते हैं तो अगर आप security के बारे में जाना जाते हैं तो इसमें fingerprint sensor face unlock और password protection तीनों तरीकी के options मिलते हैं अभी हम कर रहे हैं इसका सिर्फ quick setup तो यह हो गया है gt10 pro का quick setup display first look में तो काफी अच्छा लग रहा है scrolling experience अगर मैं आपको कहूँ कि महेंगे phones जितना 30-40,000 के AMOLED screen में scrolling experience smooth होता है उतना smooth नहीं है हाला कि Infinix हमेशा phones के साथ काफी 50 कीमत लेके आता है users के लिए तो अभी भी हमारी expectation यह है कि phone 20,000 से कम की range में आएगा और 20,000 से कम की range में जो इसका display का first impression है वो promising जरूर लग रहा है कि अच्छा experience होगा क्यूंकि gaming phone company लेके आई है तो display का अच्छा होना एक काफी बड़ा point हो जाता है second चीज जिसको हमें वेट था देखने का which is काफी clean interface अगर आपने हमारे previous infinix के smartphone के review देखे होंगे या unboxing देखे होंगी तो एक परिशानी या एक शिकायत हमें infinix के phone से हमेशा रहती है कि इसमें bloatware बहुत सारे आते हैं बहुत चारी apps पहले से pre-loaded आती और जो user experience हो काफी खराब हो जाते है क्योंकि इसकी mostly apps uninstall या delete भी नहीं की जा सकती हाला कि इसमें आप देखेंगे पूरा clean आपको मिलता है कोई bloatware नहीं है आपका OS experience जो है वो काफी अच्छा होने वाला है इसके साथ कोई space नहीं ले रहा ह अगें अगर हम screen की बात करें तो emulet screen इसमें display मिल रही है 120Hz का refresh rate मिल रहा है इसकी main specification की बात करें पीछे triple rear camera setup मिलता है जिसमें primary camera जो है वो 108MP का आता है Android 13 पे काम करता है और clean stock experience इस phone में आपको मिलेगा center में hole punch aligned front camera दिया गया है चलिए अब settings में चलते हैं कुछ और चीज़े details इस phone के बारे में देखते हैं so infinix GT 10 Pro Dimensity 8050 processor के साथ Android 13 version पे काम करता है front camera 32MP का है rear 108MP हमने बताई दिया जो हमारे पास variant है 256GB storage के साथ आता है और 8GB RAM के साथ आता है जिसमें से कि plus 5GB है तो plus 8GB expandable RAM इसमें पांच हजार मेंच की तगड़ी बैटरी के साथ आता है तो इसकी जो specification in terms of papers पे जो specification है वो तो काफी अच्छी लग रही है लेकिन overall experience में phone कैसा रहेगा क्योंकि gaming phone है तो इसकी gaming accessory भी हमें साथ में आई है तो gaming के मामले में processing power के मामले में camera के मामले में battery के मामले में और display के माम अगर phone खरा उतरेगा तो ही एक overall package बन पाएगा और यह आप जान पाएंगे जब आप जुड़े रहेंगे NBT Ticket के साथ क्योंकि जल लेके आएंगे इस amazing से दिखने वाले phone का review. Unboxing आपको करके दिखा दी, इसके features बता दिये, first look बता दिये, लेकिन इस phone के साथ और भी कुछ speaker भी use कर सकते हैं, तो यह दो speakers हैं, side में आपको लिखा दिखेगा insert GT 10 pro hair, so यह किया, Infinix ने आपने box का भी use, यहां पे दिये speakers, आला कि कुछ बहुत amazing experience तो नहीं है, बट हाँ, छोटी motor trip में, या कारवार में, या किसी छोटी जगे में, रात को गाने सुनने हैं, तो आप इस यूजर्स को यह उभोगताओं को क्या खास मिलने वाला है, तो पहले 5000 उभोगताओं को handset को pre-book करने में, मतलब कि launch day के start होने पर ही, जो 5000 first customers होंगे, जो handset को pre-book करेंगे, उन्हें एक special मौका मिलेगा, pro gaming kit हासिल करने का, तो यह gaming kit आई है, हमारे साथ इसमें review unit में, वो ऐस हो सकता ही, कि users को नहीं मिलेगी, तो जो first 5000 customers होंगे, जो इसे pre-book करेंगे, उन्हें chance मिल सकता है, कि उन्हें मिल जाए, यह pro gaming kit साथ में, company ने यह भी confirm किया, कि access bank card holders को, खास benefits भी offer किये जाएंगे, अगर वो इस phone को खरीदेंगे, या pre-book कराएंगे, तो बने रहे हैं हमारे स कम की range में भी मिल रहा है phone, हमें comment करके जुरू बताए, इस phone के बारे में क्या जाना चाते है, ताकि वो सारी details हम लेकर आए, इस phone के full review में, तब तक के लिए बने रहें NPD Tech It के साथ, और हाँ, अगर अभी तक हमारा चानल सब्सक्राइब नहीं गया है, तो तुरन जाए, सब subscribe करें